Baba Ramdev द्वारा बताई गई इस चीज को रोजाना पीने से नहीं आएगा हार्ट अटैक। इसे किस तरह बनाना है इसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, हार्ट अटैक को आने से रोकने से पहले हमें ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हार्ट अटैक आता क्यों है, क्योंकि आजकल यंग और फिट लोगों में भी हार्ट अटैक बहुत ही कॉमन हो गया है। पहले हम जानते हैं कि हार्ट अटैक होता क्या है। फ्रेंड्स, हार्ट अपनी ब्लड सप्लाई लेता है 3 ट्यूब से, जिसे कोरोनरी आर्टरीज कहा जाता है। फ्रेंड्स, लंबे समय से स्मोकिंग करते आने की वजह से, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से, हाई ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल या फिर ट्राइग्लाइसराइड लेवल्स की वजह से, मोटापे की वजह से, डायबिटीज की वजह से या किसी भी दवाई का लंबे समय के प्रयोग करते आने की वजह से, हार्ट अटैक की फैमिली हिस्ट्री होने की वजह से, लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी की वजह से, गलत लाइफस्टाइल, गलत खान पान की वजह से या फिर बहुत अधिक स्ट्रेस रहने की वजह से हार्ट अटैक आता है। क्योंकि फ्रेंड्स, धीरे धीरे समय के साथ साथ हार्ट को ब्लड सप्लाई करने वाली तीनों आर्टरीज ब्लॉक होना शुरू हो जाती हैं। एक या एक से अधिक आर्टरीज के ब्लॉक होने की वजह से या फिर ब्लॉकेज के ऊपर बने हुए पर्दे के फटने से कुछ क्लॉट्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से 100% ब्लॉकेज हो जाती है और 100% ब्लॉकेज होते ही हार्ट का एक हिस्सा डेड हो जाता है और वहीं पे आ जाता है हार्ट अटैक। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि अगर हार्ट अटैक को रोकना है तो हमारे ब्लड आर्टरीज को ब्लॉक होने से हमें रोकना होगा। फ्रेंड्स, इसके लिए हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल कितना है, हमारा ट्राइग्लाइसराइड लेवल कितना है, हमारी बॉडी के बारे में बेसिक जानकारी हमें जरूर होनी चाहिए, जिसके लिए आप टेस्ट करवा सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, अगर आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल 150 से ऊपर है तो वहां पे हार्ट अटैक आने के चांसेस होते हैं और उसी तरह से अगर आपका ट्राइग्लाइसराइड लेवल 160 से ऊपर है तो भी हार्ट अटैक के चांसेस हो सकते हैं। ब्लड शुगर लेवल के ज्यादा रहने से भी हार्ट अटैक के चांसेस होते हैं। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से भी हार्ट अटैक हो सकता है। अच्छे कोलेस्ट्रॉल लेवल, जिसे कि हम HDL कहते हैं, उसका बहुत ही कम होने की वजह से भी हार्ट अटैक आ सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप रेगुलरली स्मोकिंग करते हैं तो उसकी वजह से हार्ट की जो आर्टरीज हैं वो नैरो होना शुरू हो जाती हैं और उनमें प्लाक बिल्डअप होना शुरू हो जाता है, यानी कि वो ब्लॉक होना शुरू हो जाती हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि सिगरेट के अंदर जो केमिकल पाया जाता है उसकी वजह से हमारा जो ब्लड है वो थोड़ा थिक हो जाता है, यानी कि गाढ़ा हो जाता है और ब्लड के गाढ़ा होने की वजह से क्लॉट बनने की संभावना बहुत ही ज्यादा हो जाती है और जैसे ही क्लॉट बनेगा वहां पे हार्ट अटैक आने की संभावना बहुत ही ज्यादा हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप फिजिकली इनएक्टिव हैं, आप बिल्कुल भी एक्सरसाइज, वॉकिंग, जॉगिंग कुछ भी नहीं करते हैं और आपका खान पान भी गलत है तो वहां पे भी हार्ट अटैक की संभावनाएं काफी अधिक हो जाती हैं। और आप अधिक से अधिक मात्रा में अगर ऑयली फूड्स का सेवन करते हैं, जंक फूड का सेवन करते हैं तो वहां पे भी हार्ट अटैक की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपकी उम्र 30 साल से अधिक है तो आप सिटी कोरोनरी स्कैन करवा सकते हो। उस स्कैन से आपको ये पता चल जाएगा कि आपकी आर्टरीज में कितनी ब्लॉकेज है। अब ये चीज तो हमें समझ में आ गई है कि अगर हार्ट अटैक से बचना है तो हमें अपनी आर्टरीज को ब्लॉक होने से रोकना होगा। अगर वो पहले से ही ब्लॉक्ड हैं तो हमें उन्हें खोलना होगा, यानी कि आर्टरीज को ओपन करना होगा। तो वहीं पे हमारे सामने आते हैं Baba Ramdev द्वारा बताए गए कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स, जो कि ना सिर्फ हार्ट अटैक को आने से रोकेंगे बल्कि आपकी ब्लॉक्ड आर्टरीज को ओपन करने में बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होंगे।
Friends, Baba Ramdev के अनुसार हार्ट अटैक से बचने के लिए और आर्टरीज को ओपन करने के लिए लौकी का सेवन करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लौकी की सब्जी खा सकते हैं, लौकी का सूप पी सकते हैं और लौकी का जूस पीना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि लौकी कड़वी नहीं होनी चाहिए और ये लौकी का जूस भी लिमिटेड अमाउंट में ही पीना है, इसे अधिक से अधिक मात्रा में नहीं पीना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, Baba Ramdev के अनुसार आपको रोजाना कम से कम आधा घंटा कपालभाति प्राणायाम और 15 से 20 मिनट अनुलोम विलोम प्राणायाम जरूर करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि कपालभाति प्राणायाम के करने से हमारी बॉडी के सेल्स रेजुविनेट होते हैं और साथ में ही हमारे हार्ट की जो आर्टरीज हैं वो भी ओपन होना, खुलना शुरू हो जाती हैं। अगर आपको ये प्राणायाम करने नहीं आते हैं तो इस पर मैंने ऑलरेडी 2 वीडियोस बनाई हुई हैं, उन दोनों वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दूंगी, आप वहां पे जाके इन प्राणायाम को करना सीख सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आर्टरीज की ब्लॉकेज को ओपन करने के लिए आप घर का बना हुआ हल्का भोजन ही लें। आप बाहर का भोजन यानी कि जंक फूड को बिल्कुल अवॉइड करें, स्मोकिंग बिल्कुल अवॉइड करें, अधिक से अधिक शुगर को खाना अवॉइड करें, नमक भी थोड़ा कम ही लें। अपने डाइट में संतुलित आहार ही लें, घर का बना हुआ पौष्टिक आहार ही आप खाएं और उसमें भी आप कोशिश करें कि आप हरी सब्जियों और फलों का सेवन अधिक से अधिक मात्रा में करें। इसके अलावा फ्रेंड्स, Baba Ramdev के अनुसार आप 2-2 गोली दिव्य हृदय अमृतवटी की ले सकते हैं। दिव्य हृदय अमृतवटी भी आपके हार्ट की ब्लॉकेज को खोलने में आपकी बहुत हेल्प करेगी। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज की, जो कि बहुत ही तेजी से आपके शरीर पर काम करेगी हार्ट की ब्लॉकेजेस को ओपन करने में और साथ में हार्ट के मसल्स को मजबूत बनाने में, और वो चीज है अर्जुन क्वाथ यानी कि अर्जुन की छाल। फ्रेंड्स, आपको बहुत ही आसानी से अर्जुन क्वाथ या अर्जुन की छाल पतंजलि स्टोर से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस अर्जुन क्वाथ को, अर्जुन की छाल को किस तरह से बनाना है।
तो दोस्तों, ये मैंने 300 मिलीलीटर पानी लिया है और मैं इसे स्टील के ग्लास में डाल रही हूँ। इस तरह के जो ग्लासेस होते हैं सभी के घर में होते हैं, तो आपको अंदाज़ा मिल जाएगा। इसका जो सेवन है वो खाली पेट किया जाता है और नाश्ता करने से 1 घंटा पहले किया जाता है। तो तकरीबन ये जो बड़ा चम्मच होता है ये मैं ले रही हूँ यहाँ पर, और आप देख लीजिए क्वान्टिटी। तो ये मैं इस पानी में डाल दूँगी। तो अब हम वेट करेंगे इस पानी के उबलने का, और उबलने के बाद ये पानी जब 100 मिलीलीटर के करीब रह जाएगा तो हम इस पानी को छान लेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि 1/3 पानी बच गया है और अब हमें इसे छान लेना चाहिए। तो मैं गैस बंद कर रही हूँ। तो अब हम इसे छान लेते हैं। और जो नेक्स्ट स्टेप है वो है इसमें 100 मिलीलीटर के करीब दूध मिलाना। इसमें मिलाने जा रही हूँ। तो आप देख सकते हो मिलाने के बाद इसका जो कलर है वो काफ़ी चेंज हो गया है। तो अभी हमारी अर्जुन क्वाथ का जो काढ़ा है वो पूरी तरह से तैयार हो गया है।
फ्रेंड्स, इस छाल का रोजाना सेवन करने मात्र से आपकी हार्ट की ब्लॉकेज ओपन होना शुरू हो जाएगी। बट आपको साथ में ये जरूर ध्यान रखना है कि अच्छी डाइट आप जरूर लें और जो भी ऐसी चीजें हैं जो कि हार्ट की ब्लॉकेज करती हैं उनसे आप बिल्कुल दूर रहें। एंड I really hope ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे। अगर आपको अच्छी लगती है इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज के आज ही इसे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर लें। तब तक फ्रेंड्स आप अपना ध्यान रखिए।